दोस्तों IPL 2024 के ऑक्शन होने में अब से कुछ ही दिन और रहेगा और सभी टीमें IPL 2024 के ऑक्शन की तैयारियों में पूरी तरह से लग चुकी है। तो ऐसे में कौन सा स्ट्रेटेजी नाइट IPL 2024 के ऑक्शन में अपनाने वाली है, किन किन प्लेयरों को ये टीम टारगेट करेगी, मैं इस वीडियो में आपको उन पांच खिलाड़ियों के बारे में बताने वाले हूं जिनको कोलकाता नाइट राइडर्स IPL 2024 के ऑक्शन में सबसे पहले टारगेट करेगी। तो वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यू अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। IPL 2024 के ऑक्शन से पहले कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपने कई बड़े खिलाड़ियों को रिलीज करके अपना पर्स बैलेंस काफी हाई कर लिया। इन रिलीज खिलाड़ियों की लिस्ट में कई फास्ट बॉलर भी शुमार है। Lockie Ferguson, Tim Southee, Shardul Thakur समेत कई बड़े खिलाड़ियों को इस टीम ने रिलीज कर दिया और इस टीम का जो पर्स बैलेंस है 32.7 करोड़ रुपीस है IPL 2024 के ऑक्शन के लिए। IPL 2024 के ऑक्शन में कोलकाता नाइट जो है सबसे पहले मिचेल स्टार्क को टारगेट करने वाली है। मिचेल स्टार्क जो कि एक बेहतरीन फास्ट बॉलर पिछले कई सालों से आईपीएल नहीं खेले, लेकिन IPL 2024 में इनकी वापसी होने वाली है। इन्होंने ऑक्शन में अपना नाम दे दिया और मिचेल स्टार्क का नाम आते ही लगभग सभी टीमें जो है इन पर बोली लगाने के लिए तैयार रहने वाली है, लेकिन कोलकाता नाइट जो है इन पर सबसे बड़ी बोली लगाकर अपने स्क्वाड में शामिल कर सकते हैं, जो कि इस टीम के लिए काफी बेहतरीन साबित हो सकता है। मिचेल स्टार्क के ऊपर ऑक्शन में लगभग 12 से 13 करोड़ की बोली लग सकती है। वहीं दूसरे जो प्लेयर हैं शाहरुख खान, जिनको कोलकाता नाइट जो है सबसे पहले टारगेट करके अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। शाहरुख खान जो कि एक बेहतरीन फिनिशर के साथ साथ पार्ट टाइम बॉलर भी है और आईपीएल में पिछले कई सालों से ये पंजाब किंग के लिए खेले, लेकिन पंजाब किंग ने अब इन्हें रिलीज कर दिया तो ये ऑक्शन का पार्ट बनेंगे और इनकी बेस प्राइस मात्र 40 लाख रुपीज है। तो शाहरुख खान के ऊपर कई टीमें जो हैं बोली लगाएंगे, लेकिन कोलकाता नाइट जो इन पर 7 से 8 करोड़ की बोली लगाकर अपने स्क्वाड में शामिल कर सकते हैं। जबकि तीसरे जो प्लेयर हैं कार्तिक त्यागी। कार्तिक त्यागी काफी यंग प्लेयर और काफी बेहतरीन इनकी बॉलिंग अटैकिंग रहती है और IPL 2024 के ऑक्शन में कोलकाता नाइट की निगाहें पूरी तरह से कार्तिक त्यागी पे टिके रहने वाली है, जो कि शिवम मावी जैसे एक बेहतरीन फास्ट बॉलर कोलकाता नाइट के लिए खेल चुके हैं, वैसे ही कार्तिक त्यागी को कोलकाता नाइट अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है IPL 2024। चौथे जो प्लेयर हैं हर्षल पटेल। हर्षल पटेल जो पिछले कई सालों से आईपीएल खेलते हुए आ रहे हैं और IPL 2022 के पर्पल कैप होल्डर भी बन चुके हैं। अब इन पर कई टीमों की निगाहें पूरी तरह से टिकी रहने वाली है, क्योंकि हर्षल पटेल को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने रिलीज कर दिया और हर्षल पटेल IPL 2024 का ऑक्शन का पार्ट बनेंगे, ये पूरी तरह से कंफर्म हो चुके हैं। और IPL 2024 के ऑक्शन में कोलकाता नाइट जो है हर्षल पटेल को टारगेट करके अपने टीम में शुमार कर सकते हैं, जो कि शार्दुल ठाकुर की रिप्लेसमेंट बन सकते हैं। वहीं पांचवें जो प्लेयर हैं पैट कमिंस। पैट कमिंस जो है कोलकाता नाइट के लिए कई सालों तक खेले, लेकिन IPL 2023 में अपना नाम इन्होंने वापस से ले लिया था। अब पैट कमिंस IPL 2024 में वापसी करेंगे, इन्होंने ऑक्शन में अपना नाम दे दिया, तो पैट कमिंस के ऊपर फिर एक बार कोलकाता नाइट बोली लगाकर अपने टीम में शामिल कर सकते हैं। मिचेल स्टार्क या फिर पैट कमिंस में से कोई एक प्लेयर को कोलकाता नाइट अपने टीम में शुमार करेगी, ये पूरी तरह से कंफर्म है। तो दोस्तों ये बड़ी स्ट्रेटेजी कोलकाता नाइट अपना सकती है, क्योंकि इस टीम को बेहतरीन फास्ट बॉलरों की तलाश रहने वाली है IPL 2024 के ऑक्शन में। तो आपको क्या लगता है किन प्लेयरों को कोलकाता नाइट IPL 2024 के ऑक्शन में टारगेट करके अपने टीम में शामिल कर पाएगी? comment करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, अगर आप वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.